CRUD operation का वीडियो नंबर इलेवेंथ है। अब तक हमने हमारे फॉर्म के डेटा को डेटाबेस के अंदर सेंड कर दिया और डेमो के अंदर चेक कराया कि उसको हम लोग यहाँ पे fetch करा सकते हैं, अपडेट करा सकते हैं और डिलीट करा सकते हैं। तो इस PHP database से इतना काम हमने अब तक कर लिया है with the help of MySQL and PHP, और हम लोग यहाँ पे अपने डेटा को वेब पेज के ऊपर fetch करा रहे थे। इसको फॉलो अप करते हुए इतना काम हमारा कंप्लीट हो गया था, जहाँ पे डेटा हमारा फर्स्ट रो जो था ना, उसका डेटा हमने यहाँ पे रिट्रीव कर लिया। और अब मैं ये चाहता हूँ कि सारा का सारा डेटा जो भी यहाँ मौजूद है, प्रेजेंट है, इसको इस पेज के ऊपर लेकर के आया जाए, क्योंकि करंटली सिर्फ पहली लाइन आ रही है। मेरी रिक्वायरमेंट है जितना भी डेटा यहाँ पे है वो यहाँ पे दिखे। ठीक है, अगर आपने इन वीडियोस को अब तक फॉलो अप नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन से कंप्लीट प्लेलिस्ट का आप लिंक ले सकते हो। ऊपर का पोर्शन आपका डिजाइनिंग का पार्ट है और यहाँ से क्रड ऑपरेशन और डेटाबेस का पोर्शन हमारा स्टार्ट हो चुका है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसी के साथ साथ आपको इन्फॉर्म करना चाहूँगा, कोडिंग हंट के रजिस्ट्रेशन बहुत ही जल्दी क्लोज होने वाले हैं। नेशनल लेवल का ऑनलाइन कोडिंग कॉम्पिटिशन है। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्ट्रेशन कर सकते हो आप अपने आप को। एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन रहेंगे जो आपको घर बैठे बैठे आंसर करना है ऑनलाइन। और यहाँ पे आप जॉब, एक्साइटिंग प्राइजेस, बहुत कुछ है जो विनर्स को यहाँ पे मिलने वाला है। तो मेक श्योर डिस्क्रिप्शन से चेक करके अपने आप को पार्टिसिपेट ज़रूर करें। देखिए, टेबल के सारे रिकॉर्ड को अपने वेब पेज पे लेकर के आने के लिए हमें यहाँ पे लूप का यूज़ करना पड़ेगा। जिन लोगों ने मेरे जावास्क्रिप्ट की सीरीज़ से लूप वगैरह के क्लासेस अटेंड किए हैं उन्हें पता होगा, वरना आपको वैसे एक आइडिया होगा। मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको। किसी भी काम को, एक ही काम को अगर बार बार रिपीट करना है तो उस जगह पे लूप लगेगी। हमें भी वही करना है, यहाँ पे एक ही काम को बार बार करना है, बार बार यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर कुछ प्रिंट करना है, कुछ इको करना है, कुछ ना कुछ आउटपुट हमें मल्टीपल टाइम्स प्रिंट करना है जब तक इस डेटाबेस के अंदर प्रेजेंट है। हम यहाँ पे वाइल लूप का यूज़ करेंगे, W H I L E, while loop. For loop भी आता है, वाइल लूप भी आता है। वाइल लूप जनरली हम उस केस में यूज़ करते हैं जहां हमें पहले से ना मालूम हो कि लूप को कितने बार चलाना है। अब इस केस में मुझे नहीं मालूम ना, अब मैं डेटाबेस खोल के थोड़ी देखूंगा, मुझे स्क्रीन के ऊपर उतनी एंट्रीज प्रिंट करानी है जितनी डेटाबेस में प्रेजेंट है। मैं काउंट थोड़ी करने बैठूंगा अगर एक लाख एंट्री है तो। तो जितना भी हो, मुझे नहीं पता कितने बार चलेगा, वो खुद ही वो सारा कुछ देखेगा और यहाँ पे हमें उसको प्रिंट करके देगा। सबसे पहले वाइल लूप के कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं ताकि ये और डिटेल में आपको समझ में आए। क्रड सीरीज़ मैंने बहुत डिटेल में कवर किया है, चाहता तो इसको एक घंटे के अंदर पूरी सीरीज़ को ख़त्म कर देता, बट डिटेल था यहाँ पे मेरा फोकस, तो इसको भी थोड़ा डिटेल में समझते हैं। तो जो हमारा लास्ट कोड था ना, इसके अंदर जो हमारा इफ़ है, ये आप देख रहे हो, इसको मैंने कमेंट आउट कर दिया था। मैं इसको यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ और इस जगह पे मैंने वाइल लगा दिया।
एक बात का ध्यान दे, लूप का यूज़ करोगे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में तो अभी तक जितने भी लैंग्वेजेस मैंने यूज़ किए हैं तो उसके बाद सेमीकोलन नहीं आता, मत लगाना, सिंटैक्स एरर आएगा या फिर इनफाइनाइट चलता ही रहेगा और आपके पेज के ऊपर लोड बढ़ेगा। और इसके अंदर आते हैं, अब इससे मेरा वाइल लूप क्रिएट हो जाएगा और इसके अंदर मैंने लूप के बाद हमें ब्रेसेस लगाना पड़ता है। कौन से केस में, जहां एक से ज़्यादा लाइनों के ऊपर काम करना है। अगर सिंगल लाइन है तो इसको हम हटा भी सकते हैं, ज़रूरत नहीं है, बट लगा भी दोगे तो कोई इशू नहीं है ऐसा। तो मैंने कहा इको कि स्ट्रिंग के ऊपर कुछ प्रिंट करना है, क्या प्रिंट करना है, तो मैंने कहा हेलो cyber warriors. मैंने कहा मुझे ये प्रिंट करना है और सारी एंट्री को मैं चाहूँगा न्यू लाइन पे प्रिंट हो, तो इसलिए यहाँ पे HTML के ब्रेक टैग का यूज़ कर रहा हूँ। अब यहाँ पे ना वाइल के ऊपर मैंने एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लिया, कोई भी वेरिएबल ले लो। मैंने कहा ए, ए की एक वैल्यू रख दी मैंने, वैल्यू कितनी कर दी मैंने इसको वन, ठीक है। अब वन को सिंगल कोट डबल कोट में मत देना क्योंकि ये एक नंबर चाहता हूँ मैं, यहाँ पर स्ट्रिंग नहीं चाहता मैं, जैसे हेलो how are you लिखते हो, नो, एक नंबर चाहता हूँ। तो मैंने ए को इनिशियलाइज कर दिया वन। इनिशियलाइज का मतलब है वेरिएबल को डिक्लेयर करने के टाइम पे उसको एक वैल्यू जो है असाइन करना, ठीक है, क्योंकि हमें ऐसा आउटपुट चाहिए तो उसके लिए अंडरस्टैंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पे वाइल के अंदर, वाइल को अगर हिंदी में समझाऊं तो जब तक, ठीक है, मैंने कहा जब तक डॉलर ए जो है वो लेस देन है या इक्वल टू है टेन के, तब तक स्क्रीन के ऊपर प्रिंट करते रहे हेलो cyber Warriors. ये सिंपल सा काम मैंने इसको बोला। अब ये तो फिर चलता ही रहेगा इनफाइनाइट टाइम, क्योंकि वहाँ यहाँ पे आएगा वन, ए में वन स्टोर है, क्या वन छोटा या इक्वल है टेन के है, तो प्रिंट करेगा cyber Warriors और फिर ऊपर लौट जाता है लूप, इसके आगे नहीं बढ़ने देगा। फिर वन रहेगा, फिर ये चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, कभी ये बाहर ही नहीं आ पाएगा। तो यहाँ पे हम इसमें कुछ कंडीशंस को भी सेट करेंगे। तो मैं क्या करूँगा ना, पहली बार में ए वन था, प्रिंट होने के जस्ट बाद मैं यहाँ पे आ गया और डॉलर ए प्लस प्लस कर दिया। इसका मतलब ये है dollar A equals to dollar A plus one, ठीक है। ऐसा भी लिख सकते हो शॉर्ट में, और जनरली लोग ऐसा ही लिखते हैं। इससे क्या होगा, ए की जो वैल्यू थी वो इंक्रीज हो जाएगी, यानी कि पहले वन था, प्रिंट होने के बाद टू बन गया, फिर ऊपर चला गया, टू भी छोटा है, फिर थ्री बन गया, फिर ऊपर गया, ऐसा करते करते टेन आ गया, तो टेन में लेस की कंडीशन नहीं चलेगी, इक्वल की चलेगी। फिर प्रिंट करेगा, फिर ये इलेवन बन जाएगा, ऊपर जाएगा, तो इलेवन टेन से छोटा या इक्वल नहीं है और फॉल्स होके ये बाहर आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके का चलेगा। अगर मैं यहाँ पे आऊँ अपने स्क्रीन पे और यहाँ आपको रिफ्रेश करके दिखाऊँ तो बाकियों को इग्नोर करें। अब हम काउंट करते हैं इसको कि कितने हैं ये। ये one two three four five six seven eight nine और एक लाइन आपकी ऊपर टेन। तो ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे इक्वल टू नहीं लगाता तो नाइन टाइम्स ये चलेगा सिर्फ, क्योंकि टेन को वो इंक्लूड ही नहीं करेगा ना, क्योंकि हम इक्वल की कंडीशन नहीं दे रहे हैं। तो एक आपका यहाँ से कम हो जाएगा, ठीक है।
तो इस बात का भी आपको ध्यान देना है। तो कुछ इस तरीके से ना आपकी वाइल लूप जो है वो काम करती है। अब ये मैसेज तो मुझे एक्चुअली प्रिंट करना नहीं है, ये तो अंडरस्टैंडिंग के लिए था। इसकी जगह पे हमें इसी तरीके से जैसे इसने इसको प्रिंट किया, हमें अपने सारे डेटा को यहाँ पे प्रिंट कर लेना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो और आपको अपने लिए एक डोमेन नेम, एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आप उन सर्विसेज को डोमेन रेसर डॉट कॉम के ऊपर आकर के ऑप्ट कर सकते हो। आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हो। डोमेन रेसर आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, प्योर एस एस डी का डिस्क स्पेस, एस एस एल सर्टिफिकेट आपको फ्री मिलता है और secured and twenty times server आपका फास्ट रहता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से स्टार्ट होकर के two forty nine rupees per month तक प्राइसेस जाते हैं। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिल जाता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है, जिसके जरिए आप अपनी वेबसाइट को रैंक करा सकते हो। बेसिक प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक जीबी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जीबी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। तो आप अपने रिक्वायरमेंट और बजट के हिसाब से डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के अपने लिए प्लान सेलेक्ट कर सकते हो। तो अपने डेटा को प्रिंट करने के लिए पहले तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो मेरा मैसेज है इसको मैं यहाँ से डिलीट करूँ और सेव करके आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे मेरे पास करंटली ब्लैंक एंट्री है। सो, यहाँ पे मैं रिफ़्रेश करता हूँ, आई थिंक सेव नहीं हुआ, इसको मैंने सेव किया और रिफ़्रेश किया यहाँ पे, तो आई थिंक ये इनफाइनाइट तक चला जाएगा क्योंकि लूप हमने खाली छोड़ दिया है। खैर मैं इसको यहाँ से कट करता हूँ। अब हमें रिक्वायरमेंट क्या है, और इस एक को भी मैं यहाँ से एक्चुअली हटा देता हूँ, इसकी भी ज़रूरत नहीं है, ये बस आपको समझाने के लिए था, ठीक है। जो ऊपर हमने प्रिंट की लाइन लिखी है ना, इसको आप यहाँ से कर लोगे कट। तो यहाँ से मैंने इस इको की पूरी स्टेटमेंट को कर दिया कट और वाइल लूप के अंदर आकर के मैंने कर दिया पेस्ट। ब्रेसेस का प्रॉब्लम मत क्रिएट कर लेना, वरना एरर ढूंढते रह जाओगे, मिलेगा नहीं, खामखा आपको प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। तो अब क्या होगा ना, जो मैसेज मेरा cyber warriors आ रहा था हेलो वाला, उसकी जगह पे मेरा डेटा आएगा। कब तक आएगा, आप दस बार प्रिंट नहीं करना, कंडीशन को हम चेंज करेंगे और कंडीशन ये तो बिल्कुल नहीं रहेगा, तो इसको यहाँ से रिमूव करेंगे। ऊपर हमने एक चीज़ लिखा हुआ था, रिजल्ट के अंदर हम क्या कर रहे हैं, एरे के फॉर्मेट में डेटा को फेच कर रहे हैं। इस पूरी लाइन को यहाँ से आप कट कर लो कंट्रोल एक्स की हेल्प से और यहाँ ला करके कंडीशन में पेस्ट कर दो। ध्यान दे अंदर भी सेमीकोलन नहीं आएगा, इसको यहाँ से हटा लेना। तो अब मैंने अपने इस फाइल को सेव किया और अपने वेब पेज के ऊपर आकर के रिफ्रेश किया तो कुछ कचड़ा सा आएगा, बट इसको ध्यान से एनालाइज करते हैं। ये हुआ फर्स्ट नेम, ये हुआ लास्ट नेम, ये हुआ जेंडर, ईमेल और मोबाइल नंबर और ये हुआ मेरा एड्रेस।
New person is Anita Singh, female है, उसका ईमेल एड्रेस है, उसका मोबाइल नंबर है और जबलपुर आ गया उसका एक बेसिकली एड्रेस। उसके बाद ये लास्ट में जो एंट्री देखोगे, मैंने ऐसे ही कचरा एंट्री पास किया था कंट्रोल ज़ीरो, तो आप ये देख पाओगे कि जो एंट्रीज है ना वो मेरी प्रॉपरली यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रही है। बट जिस तरीके से होना चाहिए सिस्टमेटिक वे में उस तरीके का नहीं है, बट एटलीस्ट मेरे पास यहाँ पे एंट्रीज आ चुकी है। थोड़ा बेटर करने के लिए एक काम करते हैं, लास्ट में आकर के ना इस जगह पे आकर के मैंने दिया इसको एक डॉट डबल कोट, वही कंकैटिनेशन, जूम कम कर देता हूँ हल्का सा, और इस जगह पे आकर के मैंने HTML का ब्रेक टैग यूज़ कर लिया, ठीक है, कुछ इस तरीके का। लास्ट में आकर के डॉट कंकैटिनेट करके डबल कोट के अंदर ब्रेक, तो एक एंट्री प्रिंट होगी, उसके बाद न्यू लाइन प्रिंट होगा। तो आप देखोगे सारा कुछ हमारा यहाँ पे सिस्टमेटिक वे में आ गया, लेकिन अभी भी ये कचरा है और सही तरीके से ऑर्गेनाइज्ड नहीं है। यहाँ पे हमें HTML की ज़रूरत पड़ेगी ताकि ये दिखने में थोड़ा सा अच्छा लगे। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, मैं एक काम करता हूँ, इसमें और एंट्रीज़ को पास कर देता हूँ फॉर्म के ज़रिए, ताकि ये थोड़ा सा भरा भरा लगे और डिज़ाइन अच्छा दिखे आपको। ऑल राइट, सो मैंने यहाँ पे डेटाबेस के अंदर दो एंट्रीज़ को पास किया है और यहाँ रिफ्रेश करते हैं तो पहले से थोड़ा सा बेटर है। अब इसको टेबल के फॉर्मेट में डिस्प्ले कराना है, कुछ इस तरीके का जैसा यहाँ दिख रहा है ना, या फिर जो मैंने आपको डेमो में दिखाया उस तरीके का, ताकि ये दिखने में बेटर लगे। अभी ये शफल्ड है पूरा आपस में, तो इस चीज़ के लिए हम आते हैं अपने कोड पे। अब इसके बहुत सारे तरीके हैं, कई लोग PHP के टैग को यहीं क्लोज कर देंगे, कई लोग सिंगल कोट का यूज़ करके काम करेंगे, बहुत अलग-अलग तरीके हैं। तो सबके अपने अपने ऊपर है, जिसको जो कन्वीनियंट लगे। मैं आसान वाले को लेकर के चलता हूँ, खामा खा आपको सिंगल कोट और डबल कोट के बीच में कंफ्यूज नहीं करूँगा। तो ये इफ़ के ब्रेसेस के बाद एंटर प्रेस करो एंड इस PHP को यहीं पे बंद कर दो, और इसके बाद एंटर प्रेस करके PHP को वापस आप यहाँ पे स्टार्ट कर दो। अब देखो क्या होगा, ये इफ़ यहाँ से लेकर के यहीं शुरू हुआ, उसके बाद ये नीचे कंटिन्यू करेगा और बीच के पोर्शन को इग्नोर करेगा क्योंकि वो PHP का पार्ट नहीं है। और इस बीच में मैं अपने HTML का पोर्शन जो है वो लेकर के आ जाऊंगा, ठीक है। बहुत ईजी होता है इसको करना। अब PHP के अंदर HTML ला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मुझे टेबल टैग को PHP के अंदर नहीं रखना है। अगर मैं उसके लूप के अंदर ले आऊँगा ना तो बार बार हर एंट्री प्रिंट करने के लिए एक न्यू टेबल बनेगी जो मैं नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ हर बार एक नया रो क्रिएट हो, ना कि एक नया टेबल क्रिएट हो, ठीक है। तो मैं रो को लूप के अंदर डाल दूंगा और टेबल को लूप से पहले PHP क्लोज करके ऊपर रखूंगा। इस जगह पे आकर के मैंने मेरा टेबल टैग स्टार्ट कर लिया और उसे क्लोज कर दिया। हेडिंग्स है पहला, तो मैंने यहाँ पे टी एच का यूज़ कर लिया ताकि वो थोड़ा सा बोल्ड लिख करके आए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या दिखाना है, यहीं से देख लो, आपको दिखाना है first name, last name, gender, email. तो इस जगह पे आकर के मैंने कहा फर्स्ट नेम, यहाँ पे कैपिटल स्मॉल का कोई चक्कर नहीं है क्योंकि आप HTML वाले पोर्शन में हो, आप कैपिटल दिखाओ स्मॉल दिखाओ, वो सिर्फ एक मैसेज है। तो मैंने कहा यहाँ पे फर्स्ट नेम और इसको सेव कर दिया। यहाँ आकर के पहले एक को ही चेक कर लेते हैं, तो आप देखोगे फर्स्ट नेम की एक हेडिंग यहाँ पे आपको दिखेगी।
अगर मैं इस लाइन को कॉपी कर लूँ, पेस्ट कर दूँ और यहाँ पे मैं इसको स्पेसिफाई कर दूँ लास्ट नेम, तो आप देखोगे कि इस जगह पे ना आपको दूसरा एक दिखेगा लास्ट नेम। तो इसी तरीके से जो भी डेटा हमें शो करना है, फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, इसके बाद हमने जेंडर को कॉल किया हुआ है, बेसिकली जो भी आपने यहाँ बुला रखा है ना वो आपको यहाँ पे प्रिंट कर लेना है। वो आप यहाँ से भी देख सकते हो आपने क्या क्या कॉल किया है और इसको आपको सिंपली रिप्लेस करना है यहाँ पे। ऑलराइट, सो मैंने यहाँ पे सारी एंट्रीज पास कर ली हैं और सेव और रिफ्रेश करते हैं तो एक लेआउट मेरा यहाँ पे रेडी हो चुका है। ठीक है, दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है, आ, कहने की बात है अभी तो नहीं लग रहा, बट एक डिज़ाइन मेरे सामने आ गया। अब उस डिज़ाइन के फॉर्मेट में मुझे इस डेटा को अंदर पुट कर देना है। अब देखो टेबल मेरा यहाँ क्लोज नहीं होगा, यहाँ क्लोज कर दूंगा तो फिर इन एंट्रीज को उसके अंदर कैसे दिखाऊंगा, तो टेबल को यहाँ क्लोज नहीं करना, टेबल को आप क्लोज करो PHP खत्म होने के बाद, और उसके नीचे चाहे तो HTML क्लोज कर लो, ताकि ये सारा जो है ना वो एक टेबल का पार्ट बन जाए। अब थोड़ा उल्टा हो गया, उसको इग्नोर करें करंटली। तो हमारा जो फर्स्ट रो है ना, मैं रो लगाना भी भूल गया, डायरेक्ट टी एच लगा दिया मैंने। सो यहाँ पे आएगा हमारा टी आर, टेबल का एक रो, और इस जगह पे आकर के हमें उस टी आर को कर देना है close. Table, table row, table की हेडिंग और यहाँ पे लास्ट में टी आर को क्लोज कर लेना याद से। सेव और रिफ्रेश करते हैं तो स्टिल वैसा ही है, कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, बट लगाना ज़रूर। एक रो यहाँ क्रिएट हो चुका है, एक रो हमें इसके अंदर क्रिएट करना है ताकि मल्टीपल टाइम हमारा प्रिंट हो। तो सबसे आसान काम बता देता हूँ आपको, यहाँ से इस लाइन को कंट्रोल एक्स से कट कर दो और बिल्कुल लास्ट में ले आते हैं, पेस्ट मार दो। ये बैकअप रखा हुआ है, बाद में हमारे काम आएगा। अब आते हैं इस जगह पे, यहाँ पे मैंने लिखा इको कि भाई कुछ प्रिंट करना है, डबल कोट लगाया, सेमीकोलन दिया, और इसके बाद ये पूरा का पूरा टी आर आपको कॉपी कर लेना है, ऊपर भी रहेगा, और यहाँ पे ला करके पेस्ट कर दो। ठीक है, सिंगल कोट डबल कोट थोड़ा सा सही रखते हैं, एक काम करते हैं ना, इसको ऐसा रख लेते हैं ताकि डबल कोट हम देख सके कहाँ स्टार्ट हुआ है इको का और कहाँ क्लोज हुआ है। तो मैंने इसको कुछ इस तरीके का रख दिया, ठीक है। और यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, एंटर प्रेस कर देता हूँ और इसको मैंने ऐसा अलाइन कर लिया। अब मुझे इजीली दिख रहा है कौन सा डबल कोट कहाँ स्टार्ट है कहाँ क्लोज है। तो जैसे हमने ना यहाँ पे first name, last name, gender वगैरह लिखा, वो यहाँ तो दिखाना नहीं है, उनकी वैल्यूज़ दिखानी है। तो आप यहाँ पे इनको यहाँ से खाली कर दो, ठीक है। और ये जो है ना, इसमें हमें टी एच नहीं दिखाना, वरना ये भी बोल्ड हो जाएगा, गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाएगा, वो भी मुझे नहीं चाहिए। तो इसको टी एच की जगह पे आप टी डी कर दोगे, ऊपर टी एच रहेगा लेकिन इस जगह पे आपको उसको टी डी कर देना है, ठीक है। चलिए, तो मैंने यहाँ पे सब टी डी कर दिया और यहाँ पे भी सबको मैंने यहाँ पे टी डी को क्लोज कर दिया। इसी तरीके से आपको भी फॉलो अप करना है। अब मैं HTML के पोर्शन में हूँ, भले ही ये PHP है लेकिन कोड मेरा HTML का चल रहा है। अब इस टी डी के बीच में एक बॉक्स बनेगा टी डी के कारण, उसके बीच में मुझे अपने डेटा को प्रिंट करना है जो डेटाबेस से आएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए कंकैटिनेशन का यूज़ करेंगे। तो आप लगाओगे यहाँ पे डबल कोट, दो बार आपको लगाना है डॉट और फिर आपको लगा देना है डबल कोट, और इन दोनों के बीच में PHP का कोड हमारा जो है कंकैटिनेट हो जाएगा। अब पहले वाले कंकैटिनेशन में हमें क्या करना है, ये जो है ना मेरा रिजल्ट से लेकर के फर्स्ट नेम तक, वो मैंने उठाया और यहाँ रख दिया। ध्यान से देखो, टी डी डबल कोट और जूम कर देता हूँ, डॉट, डॉट के बाद dollar result F name, dot के बाद कंकैटिनेट किया दोबारा एच टी एम एल का पोर्शन। तो इससे हमारा एक काम जो है ना वो टेबल के अंदर शिफ्ट हो जाएगा। हम क्या करेंगे, सेम इस पूरे को यहाँ से आपको कर लेना है कॉपी और सभी के अंदर आपको इसको पेस्ट कर देना है। जिस तरीके से हमने एफ नेम किया इसी तरीके से हमको एल नेम भी करना है। और क्या है हमारे पास, जेंडर है, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद आ जाएगा हमारे पास जेंडर, जेंडर के बाद है हमारे पास ईमेल, तो यहाँ दे दिया मैंने ईमेल। इसके बाद है हमारे पास फ़ोन नंबर, यहाँ आ जाएगा फ़ोन नंबर और लास्ट में है हमारे पास एड्रेस। चलिए ये सारा काम हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब इस लाइन को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे, ये बस मैंने बैकअप क्रिएट कर रखा था। तो ओवरऑल जो मेरा कोड अभी दिखेगा वो कुछ इस तरीके का रहेगा। अपने फाइल को सेव करते हैं और वेब पेज के ऊपर आकर के रिफ्रेश करते हैं, तो आप देखोगे एक टेबल के फॉर्मेट में सिस्टमैटिक तरीके से ये आपको दिखाई देगा। ठीक है, अब स्टिल अगर कुछ लोगों को लगता है कि कचरा है तो कोई इशू नहीं है, मैंने सोचा कि नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा, बट एक बोनस पॉइंट आपको दे देता हूँ फिलहाल के वीडियो के लिए। टेबल टैग में आकर के फिलहाल आप बॉर्डर लगा लो, let's go with three pixels, three दे दिया मैंने इसको, सेव और रिफ्रेश करता हूँ तो कुछ ऐसा जो है ना, जो आपके यहाँ पे एंट्री पड़ी हुई थी आपको यहाँ पे टेबल के फॉर्मेट में देखने को मिलेगा। तो ये भी बेटर है, आप फिलहाल इतना पोर्शन करके रखें और नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको इसको कंप्लीट डिज़ाइन करना ख़त्म कर दूंगा इस पोर्शन को भी। तो हमारा डिस्प्ले का जो काम है ना वो भी नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर अप हो जाएगा, जहां हम इन पोर्शंस को कवर अप करेंगे, इसकी स्टाइल शीट्स जो हैं वो क्रिएट करेंगे। उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आपने इतना पोर्शन CRUD operation के अंदर कर लिया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.